जय भीम। मैं योगेश लांजेवार, बहुजन समाज पार्टी का नागपुर लोकसभा का अधिकृत उम्मीदवार। अभी इस चुनाव में जब से चुनाव प्रचार शुरू हुआ है तब से हमारी पदयात्रा शुरू है। नागपुर शहर के सभी विधानसभाओं में हमारे स्लम में रहने वाले बस्ती के जो हमारे अम्बेडकरवादी लोग हैं, बुद्धिस्ट लोग हैं, ख़ास तौर पे इन सारे बस्तियों का सबसे पहले मैंने दौरा किया और यहाँ पर हम अंदर अंदर जो बस्ती के अंदर में गलियों में मैं उनके दरवाजे तक के पहुँचा। ऐसा पैदल यात्रा सुबह शाम दोनों समय हमारी शुरू है, जिसके कारण लोगों में बड़ी आशा उमंग है और बड़ा उत्साह नज़र आ रहा है। इस तरीके का मेरा प्रचार का यंत्रणा चालू है। और अभी कल का जो है, ये कल के इसमें हमारी 11 तारीख को राष्ट्रपिता महात्मा ज्योतिबा फुले जी इनकी जयंती है। इस जयंती के उपलक्ष्य में the iron lady बहन कुमारी मायावती जी, राष्ट्रीय अध्यक्षा बहुजन समाज पार्टी, वे कल नागपुर के इस बेझनबाग मैदान जो कि इंदौरा में उत्तर नागपुर में इस बेझनबाग मैदान में बहन जी आने वाली है। तो बहन जी आने के कारण यहाँ पर नागपुर शहर में और वातावरण बहुत पॉजिटिव हो चुका है। काफ़ी हमारी जनता उत्साहित है इस रैली में, इस सभा में आने के लिए बहन जी की। तो कल की जो सभा रहेगी उस सभा में लाखों की तादाद में पब्लिक आने वाली है और इस कार्यक्रम के कारण मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इलेक्शन में काफ़ी इसका फ़ायदा होगा।
क्या एजेंडा लेके तुम खड़े रही है?
देखिए, इस नागपुर शहर की जो जनता है, इस नागपुर शहर की जनता को अभी तक के कांग्रेस ने, बीजेपी ने पिछले सत्तर सालों से मात्र धोखा देने का काम किया है। कोई विकास का नाम लेता है तो कोई समरसता की बात करता है, कोई संविधान बचाने की बात करता है तो कोई संविधान ख़त्म करने की बात करता है। इस तरीके का ड्यूअल पॉलिसी दोनों कांग्रेस और बीजेपी दोनों सत्ताधारी पार्टियों ने अभी तक के चलाई। हम दोनों पार्टियों का विरोध करते, उनकी विचारधारा का विरोध करते। सर्वप्रथम बताना चाहूँगा मैं कि जो बीजेपी है विकास का मात्र खोखला वादा कर रही है, विकास नाम पर कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि विकास का पैमाना हमें ये लगता है कि जब तक इस नागपुर शहर की जनता जो गरीब है, दलित है, पिछड़ा है, आदिवासी है, जो स्लम में रहने वाला है, फुटकर व्यापारी है, ऑटो रिक्शे वाला है, इनके जीवन में जब तक के कोई ऐसा परिवर्तन नहीं आता कि वो सुखी संपन्न अपने आप को महसूस करे, उसको काम धंधा मिले, उसके बच्चों को सही तरीके का एजुकेशन मिले, युवाओं को रोजगार मिले, महिलाओं को रोजगार मिले और साथ ही साथ महिलाओं को सुरक्षा मिले, इस तरीके का जब तक कि इस शहर में नियोजन नहीं होता है, ये पार्टी बता रही है कि विकास तो हम उस विकास को नहीं मानते। विकास मात्र सिर्फ फ्लाईओवर बनाना, रोड बनाना, मेट्रो चला देना, सीमेंट का पूरा प्रदूषण कर देना, ये कोई विकास का पैमाना नहीं होता। इसके साथ आपका मेन जो है इस नागपुर का सर्वसाधारण नागरिक वो अगर अपने आप में कहीं तो भी बदलाव लाता है या उसके जीवन में अगर कहीं परिवर्तन आता है और उसकी गरीबी ठीक होती है या फिर उसके बाल बच्चे अच्छे तरीके से पढ़ ले या, या फिर उसके घर के जो युवा है, युवतियाँ है, वो अच्छी खासी नौकरी मिले और नागपुर शहर में उसको रोज़गार मिले, तब हम समझेंगे कि वाकई में नागपुर की शहर का विकास हुआ है। साथ ही साथ ये व्यापारी अपने को रोडों पर दिखते हैं, फुटपाथ पर दिखते हैं, इनके लिए नागपुर शहर में क्या व्यवस्था की गई है? आप लोगों ने उनको सीधा रास्ते पर बेचारे खड़े रहते हैं, अपना मोल मजूरी करते हैं, जैसा तैसा कुछ बेचते हैं और अपने परिवार का भरण पोषण करते हैं। लेकिन रास्ते पर खड़े रहने के कारण, ठेला लगाने के कारण ये हमारे नागपुर महानगर पालिका के या शासकीय लोग उनका ठेला उठाकर लेकर जाते हैं। एक एक महीना तक के उनको नहीं मिलता, एक महीने तक के उनका रोजगार ख़त्म हो जाता है। वो ऑफिसेस के चक्कर काटते हैं कि हमारा दुकान का ठेला मिल जाए तो मैं दो पैसे कमा लूँ और अपने परिवार का भरण पोषण करूँ। तो इनके लिए कोई प्रॉपर व्यवस्था नागपुर शहर में अभी तक के बीजेपी की गवर्नमेंट ने नहीं कर पाई। इसी के साथ साथ इसके पहले साठ सालों तक कांग्रेस की सत्ता रही, लेकिन कांग्रेस का खासदार रहा, दिल्ली से लेकर गली तक उनकी सत्ता रही। उन्होंने भी नागपुर शहर के विकास में एक परसेंट का कोई भी ऐसा काम नहीं किया जिसके कारण इस शहर की जनता को कहना पड़े कि हाँ, मेरे जीवन में परिवर्तन आया है। हम चाहते हैं कि अगर मैं, मेरे लोग अगर मुझे चुन कर देते हैं और मैं अगर संसद में जाता हूँ तो मेरे नागपुर शहर की जो आबादी है, उस आबादी में जो दलित, पिछड़े, आदिवासी, मुस्लिम, अल्पसंख्यक, इन लोगों की जो रहन सहन की, जो जीवन बसर करने की लाइफ है, इस लाइफ में मैं परिवर्तन लाऊंगा। मैं बहुत वादा कर कर नहीं बताऊंगा कि इनको करोड़पति बना दूंगा या लखपति बना दूंगा, लेकिन मैं इनको प्रॉपर रोजगार दूंगा। ये युवा जो भटक रहा है, यहाँ से मुंबई जाता है, यहाँ से पुणे जाता है पढ़ लिखने के बाद में, नागपुर में इनके लिए कोई भी व्यवस्था आपने नहीं की है। ये नागपुर जो कि यहाँ पर अभी उद्योगपतियों का हब होना चाहिए था, यहाँ पर रोजगार के सारे संसाधन होने चाहिए थे। मिहान जैसा आपने प्रोजेक्ट लाए, लेकिन मिहान में आपने कोई रोजगार देने का व्यवस्था नहीं, कोई कंपनी आपको अप्रोच नहीं हो रही है। और मिहान अगर जाकर देखते तो पूरी तरीके से सुनसान पड़ा हुआ है। तो इस तरीके की जो आपने अव्यवस्था करा कर रखे, स्कूलों के बारे में जो गवर्नमेंट स्कूलें थी वो सारी गवर्नमेंट स्कूलें आप लोगों ने ख़त्म कर दी है। और गवर्नमेंट स्कूलें ख़त्म कर कर वो ज़मीनें जो है, वो ज़मीनें आपने उद्योगपतियों को, बड़े-बड़े व्यापारियों को कौड़ियों के दाम ले दिए। और ज़मीन ख़त्म हो गई, स्कूल ख़त्म हो गई, यानी सरकारी यंत्रणा की स्कूलें ख़त्म कर दिए और प्राइवेट स्कूलों पर आपने बढ़ावा दिए। जो प्राइवेट स्कूलें यहाँ से लाखों रुपए मात्र आपका डोनेशन लेती है बच्चों को फीस और वो डालने के लिए, उसका एडमिशन कराने के लिए, फिर उसकी साल भर की जो फीस रहती है वो लाखों रुपए रहती है। तो ये आपकी क्या साठगांठ है कि जिसके कारण गवर्नमेंट में हमारा आदमी चुनकर जाता है, जनता जिसको चुनकर देती है। जो बीजेपी और कांग्रेस के खासदार यहाँ से चुनकर गए, उन्होंने मात्र अपने सारे उन उद्योगपतियों को फ़ायदा पहुंचाने का काम किए, एजुकेशन में भी उन्होंने व्यापार पैदा कर दिए, धंधा पैदा कर दिए, और जिसके कारण आपने उनके जेब गर्म किए और उसमें आप लोगों ने अपना कमीशन का कुछ ना कुछ जुगाड़ जमा लिए होंगे। तो हम चाहते हैं कि ये जो एजुकेशन है ये मुफ्त में मिले, गरीब बच्चों को फ्री में मिले। आरटीआई का नियम था, आरटीई का नियम, राइट टू एजुकेशन, उसको आपने ख़त्म कर दिए। भाई गरीब आदमी अपने बच्चों को पढ़ाएगा कहाँ से? प्राइवेट स्कूलों में कम से कम उसके बच्चे को 20% बच्चे अगर जाते थे गरीबों के तो उसको उतनी तो सुविधाएं मिल जाती थी, लेकिन वो भी आपने ख़त्म कर दिए। यानी आप शिक्षित बनाना नहीं चाहते, आप युवाओं को रोज़गार देना नहीं चाहते, उसको बेरोज़गार बनाकर रखना चाहते, आप उन लोगों के हाथ में पकौड़े तलने के लिए झारा देना चाहते, उसको होटल में लगाना चाहते, उसको झाड़ू पोछा करने, उसको सारे ऐसे काम करवाना चाहते हैं आप युवाओं से कि जो काम उसको करने के कारण वो गरीब रहे, पिछड़ा रहे, उसके जीवन में आर्थिक कोई परिवर्तन ना आए। इस तरीके का षड्यंत्र यहाँ पर कांग्रेस बीजेपी के चुनकर आए हुए अभी तक के खासदारों ने किया है।